Good morning students. Students, हम FEDLISM chapter read करें थे जिसमें हमने कई topics के regarding discuss किया था ते एक बर recall करते हैं कि हमने क्या-क्या topics के बारे में discuss किया था सबसे पहले हमने इसमें पढ़ा था need for FEDLISM कि FEDLISM की हमें क्या ज़रूरत है और दूसरा meaning of FEDLISM कि FEDLISM का meaning क्या है जिसमें main जो aim निकल के आया था division of power between center and state government फिर हम इंडिया के FEDLISM के regarding discuss करें लगे कि इंडिया में FEDLISM कैसे आया, कैसे अपनाया गया इसको British ने इसको start किया था इसके बाद फिर जो आता है हमारा वो आता है provisions कि कौन-कौन से provisions है जो इंडिया को एक secular इसके बाद हमने पड़ा था कि इंडिया में वो कैसे है कि इंडिया जनरली मेंने आपको बताया था कि इंडिया इंडिया उनिट्री और FEDLISM का mix up है कि कुछ फीचर्स हमारे यहां पर FEDLISM की है और कुछ उनिट्री की है उनिट्री में क्या था single constitution है इसके लावा center के पास अधिकार है power है कि वो state का नाम change कर सकती है उसकी boundaries को change कर सकती है single citizenship, single judiciary, common all India services यह सबी इसमें हमने points हमने पड़े थे इसमें हमने एक और पड़ा था कि governor जो होता है वो एक center government का एक agent के रूप में काम करता है ठीक है यह चीज़े फिर Indian federalism जो है इसके regarding हमने discuss किया कि जिसमें हमने यह देखा था कि इंडिया में जो federalism है वो centralized है यानि कि center जो government है वो हमारे पास ज्यादा power हुल है हमारे यहाँ पर ठीक है इसके बाद आया center state relation कि center or state के बीच में relations कैसे है इसके लावा देखा हमने थ्री लिस्ट के बारे में पढ़ा है पढ़ा है कि जिसमें division of power union list state list और concurrent list इसके लावा एक residue powers और थी ठीक है अब फिर हमने इनके relations legislative legislative में हमने देखा कि center government जादा powerful होती है state के उपर इसके लाव फिर administrative में भी हमने यही चीज़ देखा कि center जो होता है वो जो state government में जो administration department होता है governor वगरा जो होता है उस पर head होता है और financial कि पैसे की जो मदद करता है taxes वगरा उन सभी पर center government का अधिकार होता है ठीक है फिर इसके बाद हमने पढ़ा था इसमें कि इनके बीच में जो disputes होते हैं central state में किन-किन बातों पर होते हैं जिसमें की पहला होता demand for more autonomy इसके लबा use of article 356 office of governor all india services emergency ठीक है opposition of language demand for new state कि यह अलग-अलग हमने topics पढ़ा थे जिसमें कि हमने देखा था कि central state के बीच में disputes conflicts rise होते हैं ठीक है आज हम पढ़ रहे हैं इसका last topic जो है special provisions for some states कि हमारे यहाँ पर कुछ states है जिनकों की special provisions दी गए हैं जैसे मैंने आपको बताया था कि जो north east के जो हमारे eastern जो हमारे states है seven sisters वहां के जो governor से उनको special powers दी गई है तो इस तरह के कुछ समारे हैं पर states है जिनकों की special provisions special powers दी गई है okay, में सबसे पहले jamu and kashmir अब ध्यान दीजेगा कि पहले jamu and kashmir जो था वो एक state था लेकिन recently इसे state का दर्ज़य इसका खत्म कर दिया गया है और अभी union territories में इसको divide किया गया है union territories तीन यो दो union territories इसमें पनाई गई है जम्मू और कश्मीर एक union territory है और दूसरी union territory जो है वो लग्दाक ये दो union territories में इसको divide के आ गया है ठीक है तो इसमें जो जम्मू कश्मीर का जो status दिया है हुआ है ये पुराना दिखाया हुआ है ठीक है अभी books में ये पूरी तरह से नहीं हुआ है अपडेट नहीं हुआ है लेकिन ये पुराने के according यहाँ पर चल रहा है तो देखेगा कि जम्मू और कश्मीर is the only state of India to have a separate constitution कि जम्मू कश्मीर ये कहाँ असा state था इंडिया का जिसको की अलग से जिसका अलग से constitution था और वहाँ पर dual citizenship थी the state has been given considerable autonomy और state को वहाँ पर कुछ ज्यादा अधिकार दिये गई थे ज्यादा पावश दी गई थी so that people of Jammu and Kashmir can realize their aspirations ताकि जो Jammu and Kashmir के लोगों के aspirations से इच्छा है है वो उनको पूरा कर सके अब Jammu Kashmir को जो special state का दर्जा जो दिया गया वो article 370 के according दिया गया था दिकि Jammu Kashmir एक princely states था कि वहाँ पर राजा का अधिकार था ठीक है और उसे यह option दिया गया था कि वह चाहे तो इंडिया को जोईन कर ले चाहे पाकिस्तान को या अपने आप में independent भी रह सकता है ठीक है लेकिन Jammu Kashmir जो था भारत के साथ शामिल हुआ और जम्मू Kashmir को लेकर भारत और पाकिस्तान के बीच में क्या यू दोच चुके है ठीक है तो आर्टिकल 370 जो है इंडियन कॉस्टियों उसे एक special status देता है इन केस ऑफ जम्मू और किसमीर ऑफ जम्मू कश्मीर के पास पास लिमिटेड पावरस थी ठीक है वो के इंटर्नल मैंटर्स में इंटर्सटियोग नहीं कर सकता था यह अकसटनल मैंटर्स थे वह हमारी ऑफ देखती थी the central government cannot use the union list and concurrent list powers without the consent of Jammu and Kashmir कि union list और जो आपने concurrent list पड़ी थी जिसमें हम ने देखा कि central government पाज़ा पावर तो वो उन subjects को वहाँ पर लागू नहीं कर सकती थी वो लागू तभी होते थे जब वहाँ की जो विदान सभा होती थी वो उसे एप्रोब करते थी जम्मू and Kashmir even has a separate constitution, separate flag ठीक है और no emergency can be imposed कि जम्मू कश्मीर में internal उसके लेकर disturbance को लेकर वहाँ पर जम्मू कश्मीर में emergency नहीं लगाई जस्ती आप लगा सकते हैं emergency ऐसा नहीं कि नहीं लेकिन वहाँ की जो government है उससे आपको permission लेनी होगी state government से financial emergency also cannot be imposed in Jammu and Kashmir directive principles जम्मू कश्मीर में apply नहीं होते हैं और amendment जो है Indian constitution में जो article 368 में है वही applicable है लेकिन वह भी तब वहाँ की government के रिकांग्नाइज को तो कहने का मतलब कि Jammu कश्मीर जो state था उसको हमारे यहाँ पर special powers दी गई थी और वह article 370 के according दी गई थी ठीक है इसके बाद आता है states of northeastern India की north east जो हमारे states है उनको कुछ special powers देखें the governor of Assam has special progressive powers over the north eastern states of Assam, Tirpura, Manipur, Nagaland, Mizoram, Arunachal Pradesh कि यहाँ के जो governor है उनको ज़्यादा पावज दी गई है this has been done to protect the interest of tribal और उनको ज़्यादा अधिकार दिये गए है special powers वहाँ की जो tribal community है उसको protect करने के लिए उनको develop करने के लिए ठीक है जो कि वहाँ पर hilly areas मेरा रहे है the government has taken steps to provide regional autonomy कि government ने कावी steps लिए कि उनको regional autonomy दी जाए ठीक है so that outside intuition does not affect the interest of the tribals living in these ताकि बाहर से जो लोग आते है गुस्पैटी जिने हम बोलते है वो वहाँ के लोगों की जो lives है उनको पर affect ना डाले article 371 जो है वो उने special status का दर्जा देता है ठीक है इसके लाव कुछ और provision states है some hilly states like हिमाचल प्रदेश and other like आंधर प्रदेश, गोवा, गुजरात, महारा से सिंख किम इनको भी कुछ special powers दी गई है ठीक है तो federalism इंडिया में है लेकिन federalism पूरी तरीके से इंडिया में लागू नहीं किया गया है कुछ provisions है उसके लागू किये गया है otherwise इंडिया में हम कह सकते हैं कि unitary system है mix up है दोनों का ध्यान ना पूरी तरह से federal है और ना ही पूरी तरह से unitary क्योंकि अगर unitary होता तो central government पर कोई उंगली उठाने वाला नहीं होता लेकिन अभी भी central government के उपर कुछ restrictions है ठीक है अब यहां पर कुछ glossary दी हुई है देख लिए एक पर centrifugal एक word है जिसका मतलब होता है tendency to more to move away from center कि centrifugal का मतलब है कि center से अपने आपको दूर रखना ठीक है ना और इसके अलावा है centripetal centripetal की center के close जाना center के नजदीक जाना confederation की lose और temporary adjustment जहां पर states को अपने regarding खुद powers है ठीक है एक centralized federation centralized federation में कि जहां पर center जो होता है वो strong होता है और state के पास कुछ powers कम होती है और decentralization में decentralization जो है पूरी तरह से federation कि जहां पर center state के बीच में power को अलग अलग तरीजे से बाटा गया है means दोनों एक दूसरे के interfere नहीं कर सकते है ठीक है तो यह हमारा chapter नवेटा federation ठीक है कर दो सकते हैं और इस तार छूस्थ में में डेटर नव इन यह है हमारा जोड़ी के जाड़े आवरे अलग यहाई परेट तरह घुडा में यहां परेटर कर दो अंगोरे अलगूज nूवेटार्स वहाई झालग सी डेटर में अलग परेटर दोंग गड़ी एटर कर